Number one, find the square root of each of the following numbers by division method. इन नंबरों का स्क्वायर रूट निकालना है, लेकिन डिवीजन मेथड से निकालना है। अब डिवीजन मेथड क्या होता है ये आज आप सीखेंगे। देखिए, डिवीजन जैसे कि नाम से पता चलता है इसमें कि डिवीजन यानी कि डिवाइड करना होता है। तो डिवाइड करके स्क्वायर रूट निकालने का जो तरीका है वो ये है, सबसे पहले तो आप अपने नंबर को लिखेंगे। जैसे पहला नंबर है two three zero four. Number one step में ये होगा कि पीछे से पेयर बनाना शुरू करेंगे, ऐसे दो दो का, ये एक पेयर हुआ, ये एक पेयर हो गया। अगर आगे कोई सिंगल नंबर भी है ना तो फिर वो सिंगल नंबर ही खुद ही पेयर माना जाएगा। ये पेयर बन गया। अब आपको जो फर्स्ट पेयर है ना, ये 23, इस 23 के नीचे कोई स्क्वायर नंबर लिखना है। स्क्वायर नंबर ऐसा होना चाहिए या तो वो इसके बराबर हो या इससे छोटा हो। जैसे आप डिवाइड करते हैं ना कि नंबर लिखते हैं, या तो उसके बराबर आ जाए या उससे छोटा आ जाए, उससे बड़ा नहीं होना चाहिए। 23 के नीचे आपको कोई स्क्वायर नंबर लिखना है। अब स्क्वायर नंबर क्या हो गया, जैसे one into one, one one ज़ार वन हो गया, ये तो काफ़ी छोटा है। टू टू ज़ार फोर हो गया, थ्री थ्री ज़ार नाइन हो गया, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन हो गया, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव हो गया। तो आप देखेंगे कि फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव हो गया, ये तो बड़ा नंबर आ गया, तो इसे तो लेंगे नहीं, तो इससे जस्ट जो पहला है उसे यूज़ करेंगे, जैसे हम डिवाइड में यूज़ करते थे। तो हमने लिया फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, तो यहाँ पे हमें सिक्सटीन लिखना है और ये जो फोर और फोर है ना, ये यहाँ पे लिखे जाएंगे, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन। इसके बाद इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब थ्री इधर कैरी लेकर थर्टीन बन गया, थर्टीन में से सिक्स गया तो आया सेवन, टू की जगह वन बचा, वन में से वन गया जीरो। इसके बाद फर्स्ट स्टेप तो आप समझ गए होंगे, माइनस करने के बाद जैसे हम डिवाइड में नंबर उतारते हैं ना एक, इसमें पूरा पेयर उतरता है। यहाँ पे अगला पेयर जीरो फोर है ना, तो पूरा जीरो फोर ऐसे उतर जाएगा। ये दूसरी बात। तीसरी बात पे ध्यान देना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अब हमें यहाँ पे ना ये जो फोर है, फोर के अंदर फोर ही प्लस करना है। ये फोर वंस प्लेस पे है ना, तो फोर के अंदर फोर ही प्लस करके आएगा एट। हमें यहाँ पे एट लिखना है। अब इस एट के पास यहाँ पे जो नंबर आएगा वही नंबर यहाँ पर आएगा। यानी अगर मैं एट के पास यहाँ वन लिखता हूं ना, तो फिर एट्टी वन बन जाएगा, तो फिर यहां भी वन ही लिखना है, तो एट्टी वन वन जार लेना होगा। अगर मैं यहां पे टू लिखता हूं तो फिर एटी टू हो जाएगा, यहां पे टू लिखूंगा तो यहां भी टू लिखना पड़ेगा, तो फिर एटी टू को टू से मल्टीप्लाई करना होगा। तो कुछ ऐसा नंबर देखना होगा कि यहां पे जो ले वही यहां हो और वही यहां पर हो।
और उनका जो प्रोडक्ट है ना वो 704 आ जाए। अब मैंने सोचा कि फोर पीछे कब आता है। देखिए फोर कब आता है, किसी का हम स्क्वायर करते हैं तो फोर कब आता है, या तो पीछे पीछे के नंबर टू हो तो फोर आता है। तो मैंने किया टू टू ज़ार फोर और एट टू ज़ार सिक्सटीन, तो ये तो बहुत छोटा नंबर है। अब पीछे फोर इससे अलग कब आता है, इससे फोर जब आता है जब पीछे एट होता है, क्योंकि एट एट ज़ार सिक्सटी फोर आता है तो पीछे फोर आ जाता है। यानी कि यहाँ पे एट लगाने से बात बन सकती है। ये तो ऑलरेडी एट है, इसके पीछे एट लगाऊंगा तो यहाँ भी एट लगाऊंगा, तो एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, तो यहाँ सिक्स आया। फिर एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में सिक्स जोड़ा तो सेवेंटी, सेवन जीरो फोर, यानी मेरी बात बन गई। तो यहाँ पर एट ही लगाना है, यहाँ एट तो यहाँ भी एट। यही सवाल, ये स्टेप है ना, ये ज़्यादा ध्यान देने का आपके लिए। तो ये सेवन हंड्रेड फोर आ गया और ये पूरा सवाल हो गया। तो टू थ्री ज़ीरो फोर का जो स्क्वायर रूट है, ये स्क्वायर रूट का निशान है, इसका जो स्क्वायर रूट है वो आया फोर्टी एट। तो ये इसकी चीज़ें हैं। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, उसमें और थोड़ा आपको प्रैक्टिस होगी। सबसे पहले इस तरह से ये जगह बनाएंगे, यहाँ पे अपना नंबर लिखेंगे फोर फोर एट नाइन। फिर फर्स्ट स्टेप मैंने बताया पेयर बनाएंगे। सेकंड स्टेप में 44 के नीचे कोई स्क्वायर नंबर लिखना है। अभी आप उंगलियों पे कर सकते हैं। देखिए फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स हो गया, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन हो गया। तो सेवन और सेवन से तो बड़ा आ रहा है, सेवन और सेवन से पहले हो गया सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। फिर इसे माइनस करेंगे, माइनस करने के बाद ये फोर्टीन बनेगा, फोर्टीन में से सिक्स जाएगा तो एट बचेगा, यहाँ कुछ नहीं बचेगा ज़ीरो। फिर पूरा का पूरा सेट उतरेगा, ये एट और नाइन उतर जाएगा। यहाँ तक तो बिल्कुल सिंपल है। यहाँ ध्यान देने की बात है, यहाँ पे ये आपका सिक्स है ना, तो सिक्स में सिक्स ही प्लस करना है, यानी सिक्स में सिक्स प्लस कर देंगे तो कितना आएगा ट्वेल्व। तो यहाँ आपको ट्वेल्व लिख देना है। अब यहाँ जो नंबर चाहिए वही नंबर यहाँ होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ वन लेते हैं ना, वन टू वन, तो हमें वन से ही मल्टीप्लाई करना होगा। तो हमें यहाँ पे ऐसा नंबर लेना है ताकि हमारा एट एट नाइन आ जाए। तो ये तो बहुत छोटा है, वन तो बहुत छोटा है। अब थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालेंगे तो ये देखेंगे पीछे नाइन कहाँ आता है। देखिए जब पीछे थ्री होता है ना वंस प्लेस पे तो नाइन आता है। तो जरा मैं इसे थ्री से ट्राई करके देखता हूँ। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री वन ज़ा थ्री। तो ये तो काफ़ी छोटा है, तो इससे तो बन नहीं रही बात थ्री से। अब देखता हूँ कि पीछे इससे अलग फिर मेरा नाइन कहाँ आता है। नाइन तब आता है जब हमारा पीछे सेवन होता है, क्योंकि सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन होता है। तो सेवन से ट्राई करके देखते हैं, तो ये तो है वन टू और यहाँ मुझे लगाना है सेवन। यहाँ सेवन लगाऊंगा तो यहाँ भी सेवन करना होगा। तो इस तरह से वन ट्वेंटी सेवन को सेवन से मल्टीप्लाई करना होगा।
सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, ये फोर लिया। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन में फोर जोड़ा तो एट एटीन हो गया और ये वन कैरी। सेवन वन ज़ा सेवन और ये एट, तो सात से बिल्कुल सही बात बन रही है। यहाँ पे सेवन लिखना है तो दोनों जगह सेवन ही लिखना है और पूरा एट एटी नाइन आ गया। तो इतना सिंपल है ये डिवीजन मेथड। चलिए थर्ड क्वेश्चन करते हैं और प्रैक्टिस होगी। थ्री फोर एट वन, पहला स्टेप आपको सवाल उतारना है, फिर पीछे से पेयर बनाने शुरू करने हैं दो दो का, ये कर दिया। अब 34 के नीचे स्क्वायर नंबर लिखना है। अब 34 के नीचे आप क्या लिख सकते हैं, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है और सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स होता है। तो 36 तो बड़ा आ गया, 36 से पहला जो स्क्वायर नंबर है वो है 25, और 25 कब आएगा, जब 5 और 5 लेंगे। यहाँ पे ना हमेशा सेम नंबर होते हैं, 5 5, जैसे यहाँ पे 7 और 7, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव आ गया। अब 14 में से 5 जो माइनस करेंगे तो ये आ गया 9, फिर पूरा पेयर उतारेंगे ऊपर से। बस अब अपना यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान लगाना है। अब यहाँ पे 5 है ना, तो 5 में 5 ही प्लस करना है, तो 5 में 5 प्लस करके आ गया 10, तो यहाँ पे आपको 10 लिखना है। अब 10 के पास यहाँ जो नंबर लिखेंगे वही यहाँ होगा, और कुछ ऐसा बन जाना चाहिए ताकि 981 आ जाए। अब 1 मेरा दो केस में आता है, या तो पीछे 1 होता है तब वन वन ज़ार वन आता है, या पीछे 9 होता है तब जाके मेरा वंस पे 1 आता है स्क्वायर में। तो 1 से तो करेंगे तो बहुत छोटा आएगा, 101 हो जाएगा, तो 101 को 1 से करेंगे तो आंसर 101 आएगा, ये तो बहुत छोटा है। तो 9 से ट्राई करते हैं, तो ये हो गया 109 और इंटू नाइन, तो नाइन नाइन ज़ार एट्टी वन, ये एट आ गया, नाइन ज़ीरो ज़ार ज़ीरो और ये एट, और नाइन वन ज़ार नाइन, तो पूरी बात 9 पे बन रही है, तो आपको यहाँ 9 लिखना है। तो 109 नाइन ज़ार नाइन हंड्रेड एट्टी वन, सवाल खत्म। ये इसका स्क्वायर रूट। जब इस आप इसको सॉल्व कर देंगे ना तो लास्ट में आपको इस तरह से लिखना जरूर अपना आंसर, ऐसे साइन फॉर्म में कि 4489 का स्क्वायर रूट 67, ऐसे यहाँ पे 3481 का square root is equal to 59, इस तरह से। तो ये थोड़ा सा रफ वर्क होता है, इसमें इसकी भी थोड़ी जरूरत पड़ती है आपको। चलिए 529, सबसे पहले नंबर उतारेंगे 529, पेयर बनाएँगे पीछे से दो का, ये बन गया। अब मैंने आपको शुरू में बताया था ना कि अगर कोई अकेला नंबर भी रह जाता है ना तो उसे हम एक ही मानते हैं, माना ये हमारा पेयर है। अब यहाँ पे फाइव के नीचे ही हमें स्क्वायर नंबर लिखना है, ये मत सोचना कि आप फाइव फिफ्टी टू को ले लेंगे, नहीं, जो हमारा पेयर बनता है ना, अगर यहाँ शुरू में एक नंबर है तो फिर इसके नीचे ही हमें स्क्वायर नंबर लिखना है। तो फाइव के नीचे स्क्वायर नंबर क्या लिख सकते हैं, वन वन ज़ार वन होता है, टू टू ज़ार फोर होता है, थ्री थ्री ज़ार नाइन होता है, तो नाइन तो बड़ा हो जाएगा, तो बात बनेगी टू टू ज़ार फोर पे। अब इसे माइनस करेंगे, फाइव में से फोर गया वन, इतना काम हो गया। अब पूरा का पूरा सेट उतारेंगे, वन ट्वेंटी नाइन हो गया। अब रूल के हिसाब से जो यहाँ पे ये टू है ना, तो टू में टू ही प्लस करेंगे तो ये बन गया फोर, तो यहाँ लिखेंगे फोर। अब यहाँ पर और यहाँ पर कोई सेम नंबर होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम वन ले रहे हैं, यहाँ वन लेंगे तो फोर्टी वन बन जाएगा, तो फोर्टी वन को वन से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आया फोर्टी वन। अगर यहाँ पे टू लेंगे तो फोर्टी टू बनेगा, तो टू से ही मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, ये बना एट्टी फोर। और बढ़ते हैं आगे, फोर, अगर यहाँ थ्री लेंगे तो थ्री से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो फोर्टी थ्री बन गया और ये थ्री, तो थ्री थ्री ज़ार नाइन, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, तो थ्री पे पूरी बात बन रही है। यहाँ पे लिखेंगे थ्री, तो यहाँ भी थ्री, और फोर्टी थ्री थ्री ज़ार वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। सवाल पूरा आ गया, रिमाइंडर जीरो आ गया, ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। तो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर रूट हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। चलिए इसके बाद फिफ्थ पार्ट भी करते हैं। फिफ्थ में जो नंबर दिया है थ्री टू फोर नाइन, ये थ्री टू फोर नाइन, ये मैंने पेयर बनाया, ये मैंने पेयर बनाया। थर्टी टू के नीचे कोई स्क्वायर नंबर लिखना है। Square number one one ज़ार वन, टू टू ज़ार फोर, थ्री थ्री ज़ार नाइन, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव और सिक्स सिक्स ज़ार थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स तो बड़ा हो गया, तो इसके नीचे ट्वेंटी फाइव लिखना है और ये बनेगा फाइव इंटू फाइव से, तो फाइव फाइव को यहाँ पे लिखना है। फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव आ गया। अब इसे सब्ट्रैक्ट करते हैं, ट्वेल्व में से फाइव जाएगा तो सेवन बचेगा। इसके बाद फिर पूरा का पूरा ऊपर से फोर्टी नाइन उतार लिया। अब रूल के हिसाब से जो यहाँ नंबर होता है ना, उसमें उसको जोड़ते हैं। मैं यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं आपको, अभी तो सिर्फ ये छोटे सवाल चल रहे हैं, जब बहुत बड़ा सवाल आएंगे ना तो आपको ये समझना है कि जो यहाँ नंबर होता है ना, उसके सिर्फ वंस में ही वंस को जोड़ना होता है।
जैसे यहाँ तो सिर्फ एक ही नंबर है, फाइव है, तो फाइव में फाइव को जोड़ देंगे तो टेन हो गया। लेकिन अगर यहाँ पे फॉर एग्जांपल थर्टी फाइव होता तो थर्टी फाइव में इसके पीछे के फाइव को ही जोड़ देते तो ये फोर्टी हो जाता, तो हम यहाँ पे फोर्टी लिखते। ये मत समझना कि यहाँ पे थर्टी फाइव आ गया तो थर्टी फाइव में थर्टी फाइव को जोड़ के सेवेंटी आ जाता, नहीं, यहाँ कितना भी बड़ा नंबर हो उसके वंस में, वंस के नीचे इसके वंस की वैल्यू को प्लस करते हैं, जो आता है वो यहाँ पे लिखते हैं। तो यहाँ तो सिर्फ पाँच ही है, तो पाँच में पाँच को जोड़ेंगे तो टेन आएगा, तो ये टेन बन गया। और यहाँ पर और यहाँ पर हमें कोई सेम नंबर चाहिए, तो दिमाग पे जोर डालेंगे, पीछे नाइन चाहिए। पीछे नाइन कब आएगा? जब पीछे थ्री होता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन आता है। लेकिन यहाँ थ्री लिखेंगे तो one hundred three three ज़ार थ्री हंड्रेड नाइन हो जाएगा, तो वो तो बहुत छोटा आ रहा है। इससे अलग नाइन कब आता है? इससे अलग नाइन तब आता है जब पीछे सेवन होता है, क्योंकि सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन होता है तो नाइन आ जाता है पीछे। तो हम इसे सेवन से ट्राई करेंगे, तो वन ज़ीरो सेवन यहाँ मान के चलेंगे और इंटू सेवन करेंगे, one hundred seven into seven, देखते हैं मल्टीप्लाई करके, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन तो फोर यहाँ कैरी आ गया, सेवन ज़ीरो ज़ार सेवन और ये फोर आ गया, सेवन वन ज़ा सेवन, तो सेवन पे पूरी बात बन रही है। ये आ गया सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन, कब? सेवन लेने से, माइनस करके ज़ीरो हुआ, सवाल खत्म हो गया। लास्ट में लिखेंगे आप ऐसे साइन की फॉर्म में थ्री टू फोर नाइन, ये इसके स्क्वायर रूट का निशान है, इसका square root is equal to fifty seven. चलिए सिक्स पार्ट भी करते हैं। सिक्स में नंबर दे रखा है one three six nine, pair बनाया, पेयर बनाया, थर्टीन के नीचे square number one four nine sixteen, sixteen बड़ा हो रखा है तो नाइन आएगा और नाइन बनेगा थ्री थ्री जार से। इसको सब्ट्रैक्ट किया तो आ गया फोर, इसके बाद पूरा पेयर उतारेंगे सिक्सटी नाइन हो गया। अब थ्री में पीछे वन है ना, तो इसमें इसी को जोड़ेंगे तो ये आ गया थ्री में थ्री को जोड़ के आ गया सिक्स। अब यहां पर और यहां पर एक सेम नंबर चाहिए, अब सेम नंबर होगा और ऐसा आ जाए प्रोडक्ट के पीछे नाइन आ जाए, तो पीछे नाइन आने के दो केस हैं, या तो आपका अगर पीछे थ्री होगा तो थ्री थ्री ज़ा नाइन आ जाएगा, या अगर पीछे सेवन होगा तो फिर सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन तो भी नाइन आ जाएगा। लेकिन थ्री से ये काफ़ी छोटा हो रहा है क्योंकि सिक्सटी है ना, सिक्सटी थ्री ज़ा वन एट्टी समथिंग आएगा इसका आंसर, तो वो तो बहुत छोटा है, ये तो आप आइडिया ही लगा लेंगे। तो सेवन से ट्राई करते हैं इसको, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन तो यहाँ फोर आ गया, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू और फोर्टी टू में फोर जोड़ा तो फोर्टी सिक्स। तो जो बात बन रही है ना वो सेवन से बन रही है, तो यहाँ हमको सेवन और सेवन लेने हैं, तो ये बन गया सिक्सटी सेवन सेवन ज़ार फोर हंड्रेड सिक्सटी नाइन।
माइनस करके पूरा पूरा हो गया। जब पूरा ज़ीरो आ जाता है ना तो वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर होता है, मतलब ये पूरी तरह से परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। और इसका जो स्क्वायर रूट आया है 1369 का, ये आया है 37। तो ये इसके स्टेप्स हैं। तो इस वीडियो में बस मैं इसके छह पार्ट्स करवा रहा हूँ, इसके 12 पार्ट्स हैं, बाकी के जो छह पार्ट्स हैं वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।